एम्ब्रेन ने सितंबर में जब neckband वाले Ambrane Wave earphone लॉन्च किए तो मन में एक ही सवाल आया, इंसान को अगर एक हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये खर्च ही करने हैं तो OnePlus Bullets wireless Z पर ना खर्च कर ले। साउंड का तो पता नहीं, मगर वन प्लस वाले earphone देखने में ज़्यादा बढ़िया लग रहे हैं और फीचर भी एम्ब्रेन से ज़्यादा हैं। मगर फिर एम्ब्रेन ने वेव पर पैसे गिरा दिए और कुछ इस तरह ये एक बढ़िया ऑप्शन बन गया। एम्ब्रेन की वेबसाइट पर ये बारह सौ निन्यानवे रुपये का मिल रहा है और फ्लिपकार्ट पर आप इसे तेरह सौ निन्यानवे रुपये में ले सकते हैं। मेरा नाम है फैसल और आप देख रहे हैं The Lallantop. हमने एम्ब्रेन वेव को एक महीना इस्तेमाल किया है और पेश खिदमत है इसका रिव्यू। तो इसका साउंड कैसा है, सब बात बाद में, सबसे पहले साउंड की बात कर लेते हैं। आखिर में एक earphone में सबसे ज़्यादा मैटर तो यही चीज़ करती है। एक शब्द में एम्ब्रेन वेव की साउंड क्वालिटी को बोलें तो इसे बैलेंस्ड कह सकते हैं, ना धमाकेदार और ना ही बेकार, बस बैलेंस्ड है ये। वैसे तो ज़्यादातर जगह पर बैलेंस्ड साउंड ही पसंद किया जाता है, मगर अपने देश में लोगों को भारी बेस वाले earphone पसंद हैं। अब एम्ब्रेन वेव के साउंड के बारे में थोड़ा डिटेल में बताते हैं। वोकल्स जो होते हैं, यानी कि किसी जीते जागते इंसान के बोल, फिर चाहे वो गाने में गायक की आवाज़ हो या पॉडकास्ट, रेडियो वगैरह पर होस्ट की बकैती, सब बड़ा साफ-साफ सुनाई पड़ता है। एम्ब्रेन वेव की कमज़ोरी लो फ्रीक्वेंसी यानी कि झय्यम झक्कड़ वाला बेस है। ऐसा नहीं है कि बेस सुनाई ही नहीं पड़ेगा, बेस है, गाने में सुनाई भी पड़ेगा और गाना सुनने में मज़ा भी आएगा, मगर इतना मजबूत नहीं है जितना अपने यहाँ लोगों को पसंद है। कार्डी बी और ब्रूनो मार्स का प्लीज़ मी गाना सुनिए, अद्भुत, मगर कार्डी बी के ही वाप वाला गाना इस earphone पर फ्लैट पड़ जाता है। इतना भारी बेस है इस गाने का कि एम्ब्रेन वेव हाथ खड़े कर देता है। इतनी चीज़ अच्छी है कि इस सब के बाद भी साउंड नहीं फटता, बस बेस बैकग्राउंड में खो जाता है। अब बारी आती है मिड और हाई फ्रीक्वेंसी की। इनको तो एम्ब्रेन वेव बड़े तगड़े से पकड़ता है। ऋत्विज का बरसों सुनिए, मज़ा ही आ जाएगा। और रही बात वॉल्यूम की, ये एकदम ही कान फाड़ है, मतलब कि इधर तो कोई शिकायत है ही नहीं। आवाज़ इतनी तेज़ हो सकती है कि रोड पर नाचती बारात के पास से भी निकल जाएंगे तो आपको अपने ही गाने सुनाई पड़ेंगे। एम्ब्रेन वेव में अच्छा क्या है? एम्ब्रेन वेव की नेक बैंड वाली डिज़ाइन काफ़ी सही है। वज़न समझिए कि है ही नहीं, ना पूरी बॉडी में और ना कान में घुसने वाली ईयर टिप्स में। चाहे एक साथ दो दो मूवी देख डालो बैक टू बैक, या फिर पूरा दिन गले में लटकाए घूमते रहो, वज़न पता ही नहीं चलता। गर्दन के पीछे जाने वाला हिस्सा काफ़ी लचीला है, तो earphone पहने पहने लेट भी जाने पर टूटने का कोई डर नहीं है। अगर गलती से पहने पहने सो भी जाएंगे तो सुबह तक सही सलामत मिलने की उम्मीद की जा सकती है।
ईयर टिप्स का शेप कान के हिसाब से बना है, जिससे ये अंदर ही फंसा रहता है, बार बार फुदक कर बाहर नहीं निकलता। दोनों ईयर टिप्स के पिछवाड़ों में मैग्नेट लगा हुआ है, जिससे ये कान में निकलने पर आपस में चिपक जाते हैं और इधर उधर गिरते नहीं। लेकिन ये चीज़ तो लगभग हर neckband स्टाइल के earphone में देखने को मिल जाती है। फिर ऐमब्रेन वेव में ऐसा क्या खास है? असल में ये मैग्नेट सिस्टम एक और काम करता है। अगर मूवी देखते टाइम या गाना सुनते वक्त आप ईयर टिप्स को कान से निकालकर आपस में मैग्नेट से चिपका देंगे तो मूवी या गाना पॉज हो जाएगा और ईयर टिप्स को अलग करने पर रोकी हुई चीज़ फिर से चल पड़ेगी। सेम यही चीज़ कॉलिंग पर भी लागू होती है। मान लीजिए कि आपने ईयर टिप्स को मैग्नेट से चिपका कर गले में लटका रखा है। ऐसे में अगर आपको कोई कॉल आती है तो बस ईयर टिप्स को अलग करके कान में लगा लीजिए, कॉल अपने आप रिसीव हो जाएगी। कॉल कट करने के लिए ईयर टिप्स के मैग्नेट आपस में जोड़ दीजिए बस। वैसे कॉल उठाने, काटने या गाना प्ले पॉज करने का काम earphone में दिए हुए बटन की मदद से भी किया जा सकता है और खाली फोकट में इस बटन को दबाए रखने पर गूगल असिस्टेंट और सीरी जग पड़ते हैं। earphone के वॉल्यूम कंट्रोल वाले बटन तो खूब उभरे हुए बने हैं, इसकी वजह से इन्हें टटोल कर आवाज़ कम ज़्यादा करने या फिर अगला गाना पिछला गाना लगाना काफ़ी आसान पड़ता है। कॉल करते टाइम earphone के माइक वाले हिस्से को मुंह में तो कतई नहीं घुसाना पड़ता, आराम से बात हो जाती है बिना किसी दिक्कत के। और हाँ, ये I P X four rated भी हैं, यानी कि पसीने वसीने से ख़राब नहीं होगा। एम्ब्रेन वाले कहते हैं कि वेव earphone की बैटरी 10 घंटे चल सकती है। हमारी टेस्टिंग में 8 घंटे तो आराम से चल गई, जो एक बढ़िया बैकअप है। मतलब कि यमुना एक्सप्रेसवे से दिल्ली से लखनऊ चले जाओ मगर earphone दम नहीं तोड़ेगा। रही बात चार्जिंग की, कंपनी का कहना है कि ऐमब्रेन वेव 2 घंटे में चार्ज हो जाता है। हम मिनट मिनट तक तो नहीं नाप पाए, मगर चार्ज पर लगाने के 3 घंटे के अंदर ही हमें ये पूरा चार्ज मिला। ऐमब्रेन वेव की निराश करने वाली कौन सी चीज़ें हैं? ऐमब्रेन वेव की डिज़ाइन तो बढ़िया है, मगर neckband के दोनों सिरों पर जो प्लास्टिक वाला हिस्सा लगा है ना, वो बड़ा सस्ती क्वालिटी वाला मालूम पड़ता है। एम्ब्रेन थोड़ा अच्छा मटेरियल इस्तेमाल कर सकता था या फिर इस पर ही बढ़िया पॉलिश वगैरह लगा सकता था। अगर आप OnePlus Bullet Z earphone देखेंगे तो आपको इन दोनों की फिनिशिंग में बहुत बड़ा फ़र्क देखने को मिलेगा। इसके साथ ही ऐमब्रेन वेव के ईयर टिप्स वाला तार है तो ठीक ठाक, लेकिन ब्रेडेड नहीं है। ब्रेडेड वायर ज़्यादा मजबूत होता है। ऐमब्रेन वेव के दाएं और बाएं सिरे एक जैसे लगते हैं, इसीलिए कई बार ऐसा होता है कि आप गलती से इसे उल्टी तरफ से पहन लेते हैं। याद रखना पड़ता है कि बटन वाला हिस्सा दाईं तरफ करना है और जिस हिस्से पर एम्ब्रेन लिखा है उसे बाईं तरफ। अगर neckband के दोनों सिरों पर एल और आर की बड़ी सी मार्किंग होती तो अच्छा रहता।
ऐमब्रेन वेव में चार्जिंग के लिए एक माइक्रो यूएसबी पोर्ट दिया गया है। earphone के डब्बे में केबल तो मिलती है, मगर चार्ज करने के टाइम पर ढूंढनी पड़ जाती है। अब टाइम आ गया है कि सभी कंपनियां अपने सस्ते और महंगे वायरलेस इयरफ़ोन में चार्जिंग के लिए टाइप सी पोर्ट दिया करें। तो ऐमब्रेन वेव के रिव्यू का नतीजा क्या निकलता है? ऐमब्रेन वेव एक अच्छा earphone है, लेकिन अगर कोई हमसे पूछे कि दो हज़ार रुपये में बढ़िया neckband स्टाइल वाला earphone बताओ, तो हमारी पसंद OnePlus Bullets wireless Z पर ही आकर रुकेगी। वो इसलिए क्योंकि ऐमब्रेन वेव में जो भी दो तीन कमियां हैं वो OnePlus के earphone में मौजूद नहीं हैं। लेकिन अगर आप पंद्रह सौ रुपये के अंदर बढ़िया earphone चाहते हैं तो ऐमब्रेन वेव बढ़िया ऑप्शन है। बारह सौ निन्यानवे और तेरह सौ निन्यानवे की कीमत पर ऐमब्रेन वेव को बिना ज़्यादा सोचे लिया जा सकता है, मगर ध्यान रहे कि इसका साउंड सिग्नेचर भारी बेस वाला नहीं, बैलेंस्ड है। अगर आपको हमारा रिव्यू पसंद आया हो तो इसे लाइक करिए। यह वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक कीजिए और यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। देखते रहिए The Lallantop.